Good morning साथिओ, सवागत है आपका अपकेपने चनल समाधान इस्टिडी में सबसे तेज और सबसे फास्ट अपडेट देने के लिए आप समाधान इस्टिडी को follow किजिए सातियो सबसे पहले और सबसे फास्ट आपके लिए हमने एक वेकेंस लाए है और यह है वेकेंसी देखी सातियो 22 जून 2020 और 7 बचकर 50 मिनट पर निकली है मतलब सातियो इसके बारे में आपको बता दू कि यह है वेकेंसी जो है अभी लागडाउन चल रहा है आपको पता ही है तो सब अपने stay home home पे घर पे रह रहे होंगे तो सातियो यह है वेकेंसी है SBI की मतलब आपको पता है state bank of india So these है इसमें वेकेंसी कुझ सी है yes CO की वेकेंसी निकले सातियो बहुती सांदर वेकेंसी है ऐक दो साल में एक बार निकलती सातियो और यह वेकेंसी आप सभी लोग apply कीजीगा बी बीटेक वाले student के लिए तो यह निकली है other भी student इसे apply कर सकते है तो सातियो यह vacancy क्या है और इसमें age कितनी मांगा है इसमें आपको pay कितना रुपे करना पड़ेगा और इसकी last date है और exam कब होगी संपून जानकरी आपको दूगा इस वीडियो में तो वीडियो में देखते है सातियो आगे चलके कि इसमें क्या जानकरी महत्पून होती है आपके लिए देखिए सातियो यह जो form निकला है आपको बता दूँ यह form है मैंने आपको बता है SC SCO ठीक है सातियो SCO मतलब क्या है इसका मैं जो वेकेंसी है नीचे बताऊँगा आपको चलिए आगे बढ़ते वे देखते है यह वेकेंसी क्या है दूटियो तो यह वेकेंसी है specialist cater officer वेकेंसी post recruitment 2012 sorry 2020 तो सातियो यह most important वेकेंसी है जो SBI के तरूँ निकलती है सातियो P.O. color का यह वेकेंसी तो निकलती है धगी निकलती है पर यह जो आपकी उनके उपर वाली post निकली है तो यह बहुत कम निकलती है तो देखते है सातियो इसकी जो form भरने की date कभ है तो सातियो इसकी apply कीजीगा आप लोग इसकी जो है 23 June कितनी सात्यों 23 जिन से फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके है और देखे सात्यों जिसकी रजिस्टेशन और लास्ट डेट है तो यहां लास्ट डेट है 13 जुलाई 20 दिन दिया है साब आपको फॉर्म भरने के लिए सात्यों एक्जाम डेट अभी जो है दिया नहीं है तो आप लोग टेंसर ना लिजिए जो है यह बेंकिंग छेतर है कौन सा छेतर है बेंकिंग छेतर है तो सात्यों बेंकिंग छेतर है एक ऐसा छेतर है जो सात्यों 6 मंत में आपको पोस्टिंग दे देता है तो टेंसर ना लेजिए कि एक्जाम कब होगी तो आलमोस्ट आपकी दो मंत के अंदर एक्जाम हो जाएगी और देखते हैं पे मतलब आपको फी कितने लगने वाली पैसा कितने लगने वाला है तो जनरल और OBC स्टुडेंट को साड़े 700 रुपे लगेंगा साथ सो पचास है तो बिल्कुर वह सांदर तरीके से आपको डाल नहीं है आगे बढ़ती हुए बता दुमें आपको साथियो मैक्जिमम एज आपकी 27 जो है होना चाहिए और आपको इसका बेनिफिट बताओ साथियो आपको जो स्टुडेंट है तो उनको पास साल का एज रिलेक्सेशन मि जलता है तो बिल्कुर आपको जो इसमें पाच जोड़ेंगे तो साथियो हो जाएगी 32 तो स्टुडेंट 32 और जो ओवी सी वाले स्टुडेंट है उनके लिए 30 मतलब 30 आगे बढ़ते हुए मैं बता दू आपको साथियो देखिये और एक खास बात है साथियो आपका जो किया होंगे जो डिग्री तो डिग्री कोर्स के लिए आप यह जो फॉल में डिग्री कोर्स वाले अपलाई करें तो 65 होना चाहिए और जो स्टुडेंट है उनको 55% मागा है जो आपका जो डिग्री आपने B बिटे जो किया है जिस सब्जेक्ट में उसका आपको 65 और 50% apply करना है यह नहीं देखना कि वेकेंसी कितनी है अपने को यह देखना है कि आप जो है एक ही सीट चाहिए आपको को कॉलिफा आने के लिए कित्फिट चाहिए एक सीट चाहिए देखिए मैं आपको बता दू इसमें जो है अलग-अलग डिवाइट करके पोस्ट दिया गया है किसे में 40 एस भी माँगा है किसे में 60 माँगा है तो आप इसे से अन्दाजल लगा सकते हैं सात्यों कि यहाँ जो है वेकेंसी किती लोड़ेड है मतलब कितनी भारी वेकेंसी है देखिए कई बीटेक भी माँगा है बेचलर डिगरी एक्सप्रियेंस माँगा है तो सात्यों अलग-अलग प्रकार की यहाँ पर जो है जॉब रिक्रूपमेंट आपके लिए और एलिजबल टेस्ट निकली है तो सात्यों यहाँ थी बिलकुर इंपोर्टेंट जानकारी आपको कैसे लगी आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका जो लिंक दे दूँगा तो आप लोग जो है लिंक पर किलिक करके यह फॉर्म को फिल अप कर सकते है देखे एपलाई जो है स्टार्ट हो चुका है तो सात्यों बहुत ही इंपोर्टेंट वेकेंसी है सभी सात्यों और सभी मित्र मेरे तो सभी लोग डालेगा फॉर्म बिलकूर सांदर तरीके से ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट हम आपके लिए लाते रहेंगे तब तक के लिए आपसे अलविदा लेते हैं मिलते आपको नेश्ट क्लास में तब तक के लिए जय ही जय बारत